सब्जेक साइन्स धातू अने अधातू शरुवात करिए आपड़े तत्वो ने तेमनी वाहकता अने गुंधर्मने आधारे उधारन सहीत वर्गी कुरुद करो तो तत्वो मा अधातू तत्वो अने अर्ध्धातू तत्वो तेओ नी वाहकतानू मुल्य खुबज उँचु छे जेमके कॉपर, एल्युमिनियम अने सिल्वर अधातू वाहकतानू मुल्य खुबज उछु होई छे अर्ध धातु तेवनी वाहक्तानु मुल्य दातु तत्व करता ओचु परन्तु अधातु तत्व करता वदु होय चे जहमके सिलिकॉन अने जर्मेनियम तो वाहक्ता विद्यार्थी मित्रो वाहक्ता एकले के कोई बी पदार्थ ए पोताना अंदर बाथी वीज प्रवानी पसार करी शके छे के नधी करी शकतु अथ्वातो केटला प्रमाण मा करी शके छे थोड़ा अंशत्ता प्रमाण मा करी शके का तो नापण करी शके बीजो प्रश्ण बहुतिक गुंड दर्मु बीजु दातुना सामाने गुंड दर्मो लखो एमा पेल्लू दातु हो तेमनी शुद्ध अवस्थामा चड़काट वाड़ी सपाटी धरावे छे किवी सपाटी धरावे छे चड़काट वाड़ी ते ओडा ना ताप माने गण पारा सीवाय अनने सकत होय छे अवक ओडा ना ताप माने आबेली धातु हो के वी होय चे सकत होय छे गण होय चे पन पारो छे ए लिक्वीड स्वरूपमा Ex Lex ત્યાર પછી તે તણાવ પણા અને ટિપા પણુનું તણાવ પણુએરે ખેંચી શકાય છે તે ઉષમાં અને વિદ્ધ્તના કરી જકે છે રણકાર અધાતુ તત્વો એવા ઉદાળણ આપો કે જે ગણ વાયુ અને પ્રવાહી સોરુપે છે અધાતુ ત્તુ સામાન્ને ગુણધરુમ લખો તો અધાતુ ત્તુ નો સામાન્ને ગુણધરું તે ગણ અથવા વાયુ સોરુપે જોા મળે છે અપવાત સોરુપે ભ્રુમી ને પ્રવાહી સોરુપે જોા મળે છે તે ઉષમા અને વિદ્દના અવાહા જે તે ઉષમા ને વિદ્દને પોતાના અંદધી પસાર થવા દેતો નથી તે ટીપા પણુ અને તણાવ પણુનો ગુણદરમા જાય છે અને ઉત્કલન બિંદુ જલ્દી થી ઉકડી પણ જાય છે તે રણકાર ઉત્પણ કરી શકતા નથી એમને કઈક ફક્ત ભહુતીક ગુણ ધર્મના આધારે વર્ગી કરણ કરી શકાય નહી હવે ધાતુ તત્વની વાદ કરી છે ને ધાતુ ના ગલં બિંદુ ઉંચા હોય છે પરંતુ ગ્યાલ્યમ અને સીજ્યમ ના ગલં બિંદુ ની ચા છે પણી છે ધાતુ દાતુ તતુ ઓ છરી વડે કાપી શકાય નહી પરંતુ આલક્લી ધાતુ જેંકે લિથ્યમ સોડિયમ ને છરી વડે જુવા મળે છે પરંતુ બ્રોમીન છે પ્રવાઈ સરુપા જુવા મળે છે સામને રીતે અ ધાતુ તતુ ચરકાટ ધરાવતા નથી પરંતુ આયોડીં છે એ ચળકાટ ધરાવે છે અ ધાતુ તતુ ના ગલંત બિંદુ નીચા હય છે પરંતુ હરબણ નો છે બિજો પ્રકાર છે ગ્રેફાઈટ કયો છે ગ્રેફાઈટ વિદ્દ્નો કે હો છે સુ આહાક છે આમ થાયા અપફાદ રૂપો કારણ આગળ બત્તા મેગનેશમની પટ્ટી અને સલ્ફરના પાવડરને સડગાવતા મરતી નીપજ એમ જીઓ અને સલ્ફર ડાયોકસાઇડ એસોટુ મળે છે એમ જીઓ અને સલ્ફર ડાયોકસાઇડ એસોટુ મળે છે આગળ મેગનેશમ ઓક્સાઇડ બેજિક ગુણ ધરમો ધરાવતો હવાથી તે લાલ લીટમસપ્પેપર બુરુ બુરુ હવાથી તે લાલ લીટમસફ પેપર નેબુરુ બુરુ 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 તો સું આવ્ષે બે લાબુ બુરુ એટલે इसल्फर डायोकसाइड सू, एसू टू, एटले, ए भू ला, एसीड ए भूराल लिटबस्पिपर ने लाल बनावे छे, आगडवदी ये विद्ध्याती मित्रो, दातु ओनी प्राप्ती, प्रश्ण, नीचेना पदोने व्यक्खेईत करवाना छे, खनीज, काची दातु, अने ग्यान, खनीज, जे तत्वोके सैन्यो जनो, प्रुथ्वीना ब्रुपूष्ट मतलब पोपडा माथी, कुद्रती रिते मडीने, त्याने खनीज कहे छे, त्याने खनीज, जे खनीज माँ, सारा प्रमाण माँ, निश्चित धातु होए, अने ते धातुनो, सर्ड ताथी, निश्कर्शन थाई सकतु होए, तो त्येवी, खनीजने, काची धातु, अयस्क कहे छे, अयस्क मानीलो, एक मोट्टो, खनीजापण जथो मड़ेओ छे, ए जथा माँ, जो लोखण, काथो पसी कौपर, काथो एलिमिनियम, काथो बीजुखोई प्रकार नू धातु, वधारे प्रमाण मा रहेलू होए, अने तेने जो, सुद्धी करण, एन्थी, अलग करवू तो तेने आपने अयस्क अथवादू काची धातु कही शुँँ, हावे ग्यें, प्रुथ्वीना पोपडा माथी मर्ती काची धातु मा तत्व एकलू होतु नथी, परन्तु तेमा वधू मात्रामा माटी रेती अने अनिचनिया पदार्थो, पन असुद्धी सोरूपे तो खनीज, खनीज पची एना जे अपने प्राप्त थाएचे अयस्क अने गैंग, सक्रियता स्रेणी आधारे धातु नू वर्गी करण, कही स्रेणी? सक्रियता स्रेणी, तो सक्रियता ना आधारे धातु ना त्रोन रीते वर्गी ग्रुथ थाएचे, उन्ची सक्रियता, म के, एने, सीए, एमजी, अने, एयर, पोटेशियम, सोडियम, कैल्सियम, मैगनेशियम, एलुमिनियम, वदू सक्रिया छे, अने, विद्धुत विभाजन्ती, मेड़ी भी शकाई छे, अहीं यह तमने लखुँ छे, सक्रिया के भी छे, वदू छे, सक्रिया एकले, तत पर यह साथे, जोडान, जोडी, दैस है, वदू सक्रिया, अने, ए मड़े छे कीवी रिते, एनी, प्राप्ती कीवी थाई छे, ए विद्धुत विभाजन्ती पद्धती द्भारा, मध्य सक्रिया ता, श्रयानी वाली, तो, ZN, Fe, Pb, अने, Cu, लेड, कॉपर, आयन, अने, चे, नीची सक्रिया ता, श्रयानी, दातुओ, सक्रिया ता, श्रयानी मां तडिये रहेली धातुओ, सव थी, ओची सक्रिया तै, A, G, अने, AU, ओची सक्रिया चे, आथी, मुक्त अवस्थामां मडए छे, सीधी, मुक्त अवस्थामां मडए, आमां कोई ना जोडे बिजो, गेंग साथे जोडायली होती नथी सक्रियता से अनी तडिये रहेली दातुओ सव थी ओची सक्रिया होये छे ते गणी वार मुक्त अवस्थामा मड़े छे सोनू अने चांदी चांदी अने कौपर तेमत सलफाइड अथवा ओक्साइड सोरूपे प्रुथवीना भुपोष्ट माती संयुक्त अवस्थामा मड़ी आवे छे 2 रिती कांटो सुलफाइड सोरूप मांітचांदो ओक्साइड सोरूप मां चांदो संयुक्त रिते अत्वा चूटी पण मड़ी आवे घणी वस्थोनी अयक्स्क ऑक्साइड होये छे आम थवानू कारण छे के ओक्सिजन खुबत सक्रियत अत्वा छे अने प्रुथ्वी ना विपुल प्रमाणवां मड़े छे ओक्सिजन छे ए तेनी साथे सहीयों जाई जाए एतला ओक्साइड सरुपा मोस्ट अप्री बदी धातुओं मरती होये छे 28 गैँग एतलेशू गैंगने दूर करवा माटे वप्राती पद्धतीनो आधार सेना पर रहेडो छे तो अपणे गैंग एतलेशू येतों जोही किया विद्यार्धिमित्रू काची धातू माती मलई आवत अननिक प्रकानों करच्रों जैने आपणे ग्यांग गाईशू, मतलब काची धातुमा तत्वा एकलू होतु नथी, परन्तु वदू मात्रामा माटी रेती ना कणो अ निचनिय पदार थो असुद्धी स्वरूपे होई छे, आवी असुद्धी ने ग्यांग गहे छे। बहुतिक गुणदर्म पर रहेलो छे, कारण के घैंग अने जे आपणे धातु मेडवान चे एकल्चरो अने जे आपणे धातु मेड़ाए ए बन्नेना रासाइनी गुणदर्मो अने भँतिक गुणदर्मो नाई आधारे तैने कई रिदे छुटी करवी ए अनि पद्धती उ उपर रहेलो छे, गुणदर्मो उपर आधारिक छे, हवे वात आई काची धातु माथी शुद्ध धातुना निश्कर्षन माटे समाविष्ट तबक्काओ चाड रूपे छे तो आहीं विद्ध्यार्थी मित्रो, जो ही शकर्षत में के अयस्क, अयस्क एटले आपने काची धातु विद्ध्यार्थी मित्रो, अयस्क नो संकेंदरी करण, संकेंदरी करण एटले पेला याने छुट्टी पाढ़वा माविष्ट, के विरिते, उन्ची सक्रियता सेरनी व परन्तु मध्य सक्रियेद है धरावती धातू मेडवानेचे तेमां लिए प्रकारेया से, एक कार्बोनेट नोँ अयस्का से और भी जो सल्फाइड नो अयस्का से, मतलब खनिच धातू, तो एक कार्बोनेट वाला मूँ क्यल्शिनेचन करू पड़ से और सल्फाइड वाला बुन्जन करूँ पडशे अंते तमें यहां जोई शको चो बन्नेनू एकत साथे धातों नो ओक्साइड माथी रिडेक्शन द्वारा असुद्धी धातु दूर करवानी रहे शे अने पची आपणने धातों सुद्धी करण प्राप्त थाय छे त्यार पची विद्यार्थी मित्रो नीची सक्रियता धरावती धातु माँ सल्फाइड ए अयस्क होई छे सल्फाइड अयस्क माँ बुन्जन करवा माँ अवसे पद्धती पची धातु प्राप्त थासे अने ए धातुनू सुद्धी कराण थाशे तो आ अलग अलग विद्यार्थी मित्रो पाट सोरूबे महची दिद्धा छे ए आपणे शक्रियता श्र्याणी ने आधारे करेल छे आगण विद्यार्थी मित्रो 30 मा नम्बनो प्रश्न सक्रियता श्र्याणी मा नीचे रहली धातु अनू निश्कर्षन समझाओ निश्क्रिय होई छे नीचे ना लेयर मा होई छे ते आ अ धातुना ओक्साईडने मात्र घरम करी त्यानू रिडक्षन थई धातु छूटी पड़े छे दाखला तरीके सिन्न बार HGGS, HGS ए मर्क्यूरी नी काची दाजू छे पारो जयारे तेमा हवा मां घरम करवा मां आवे छे त्यारे प्रथम ते मर्क्यूरी ओक्साइड HGO मां फिवराई छे त्यार बाद मर्क्यूरिक ओक्साइड ने वदू गरम करता ते मर्क्यूरी HG मां रिडेक्शन पामेचे मतलब अहिया थी ओ दूर थाई छे एकले रिडेक्शन HGS मतलब के सिन बार वत्ता ओटू घरम करवामा आयो तो सुथाचे सिन बार ना बे अनुओ मले छे अने सलफर्ड आयोकसाइड ना बे अनुओ मले छे बैलेंस करो माटे यह आपणे बे मुक्या छे अने यह आपणे त्रण मुक्या छे तेज बची आज है HG OIUN वदू गरम करवा थी आपणे HG छूटी पड़े छे विद्या थे मित्रों त्यार बची आज प्रमाने कॉपर के कुद्रती Cu2S स्वरूपे अयस रिते मडे छे तेने गरम करवा थी copper Cu उपर नी जे मज पहला तमें oxygen हाजरी मां गरम करशो तो मड़से copper oxide एमा copper oxide ने वदू गरम करता ते CuS साथे नी प्रक्रिया थी आपणे Cu छूटो पड़े लो जो आ मड़े छे तो विद्यार्थी मित्रो आज ना आ प्रक्रण मां चालेला जे प्रश्णों छे ए प्रश्णों नोर्टबुक मां सारा अक्षरे लखी ने तैयर करवाना रैश है अस्तु जय हेन जय बारात